Hello friends, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk channel, जिस पर एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मूवी अपडेट के सेक्शन में, जिसमें हम हॉलीवुड से रिलेटेड मूवीज की सीरीज, इन सारे के सारे टॉपिक्स पर, हाँ फिल्मों पर भी बात करते हैं, जहां पर इस बार टॉपिक Dwayne Johnson की डील, मार्वल और डीसी में क्या चल रहा है, बाकी टॉप गन मैवरिक 3 फिल्म कहाँ है, उससे भी रिलेटेड अपडेट निकल कर आई है, जिन सभी को इस वीडियो में कवर करने का काम किया जाएगा। जिन सभी से पहले हर बार की तरह बनेगी मेरी छोटी मोटी सी डिमांड जो की है, इस चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की तो कर लो। सो फ्रेंड्स, तो शुरुआत करते हैं सीधे Spider-Man 4 फिल्म के डायरेक्टर को लेकर के, जिसकी कुछ छोटी मोटी सी रूमर्स निकल कर आई है कि हो सकता है कि इस फिल्म को जेम्स वॉन डायरेक्ट करे, क्योंकि उसके अलावा नाम एडम विनगार्ड का भी है, जिन सब पर अब सबसे पहला नाम बैड बॉयज फिल्म के डायरेक्टर बिलाल और आदिल का निकल कर आया है, जिस पर उनसे छोटे से इंटरव्यू में ये बात पूछी भी गई थी कि क्या वो Spider-Man 4 फिल्म को डायरेक्ट कर भी सकते हैं या नहीं, और ऑफकोर्स उन्होंने उस पर बिल्कुल भी ना कुछ बोलकर इस रूमर को और भी काफी ज्यादा हवा दे दी है, और ऊपर से वो सोनी पिक्चर स्टूडियो के लिए ही फिल्में डायरेक्ट कर रहे हैं, तो ऐसे में उनका नाम और रूमर तो तेज होनी ही थी। और फिर इसके अलावा Captain America Brave New World film की बात की जाए तो आपको पता ही होगा कि रिसेंटली ये फिल्म रीशूट्स के झमेले से गुजर रही है, जिस फिल्म के सेट पर आपने क्लियरली गेन कार्लो एस्पोसितो को देखा होगा, जिनके लुक और कैरेक्टर को देख करके ये बात तो पता चल जाती है कि वो इस फिल्म में अपने कैरेक्टर को लेकर के काफी बड़ा मेजर इम्पैक्ट डालने नहीं वाले। लेकिन हाँ, इस फिल्म पर उनका इम्पैक्ट होगा, जो कि अभी रूमर के अकॉर्डिंग इस फिल्म के एक और विलन है, जिनके कैरेक्टर को लेकर आप कह सकते हो कि मिस्ट्री काफी स्ट्रांग बनी हुई है, क्योंकि उनके लुक को भी देख करके फिलहाल तो यही बात क्लियर नहीं हो रही कि उनका कैरेक्टर MCU की कॉमिक बुक के कौन से कैरेक्टर से उठाया गया है। जहां पर कुछ रूमर्स के नाम की बात की जाए तो Raoul Bushman, Henry Gyrich, Blue Marvel जैसे कैरेक्टर का नाम निकल कर आया है, और who knows के इस लिस्ट में और भी नाम जुड़े। लेकिन देखा जाए तो ये सारे ही चेंजेस फिल्म के पुअर रिस्पॉन्स की वजह से निकल कर आई है, जिस पर मार्वल्स के वो कहते हैं ना कि कुछ एक्सपर्ट्स स्क्रीनिंग के तौर पर बिल्कुल भी खुश नहीं थे, इसलिए इस फिल्म को और भी काफी ज्यादा बेटर बनाया जा रहा है, जिसके पहले के कई पोर्शन और कैरेक्टर को फिल्म से भी निकाला गया है। खास करके सेथ रोलिन के कैरेक्टर का उस लिस्ट में नाम सबसे टॉप पर है, यानी कि सर्पन सोसाइटी पत्ता कट सिचुएशन समझ सकते हो कुछ इसी तरीके की है। बाकी let's see कि ये फिल्म जल्द से जल्द बेटर बनने के लिए कौन कौन से स्टेप को उठा करके 14 फेब की रिलीज पर सेट होती है, जो कि इस फिल्म की ऑफिशियल रिलीज डेट भी है। बाकी हाँ, इस फिल्म के लीक से रिलेटेड ये अपडेट तो निकल कर नहीं आई है कि मार्वल जो उन लोगों के पीछे पड़ा है जो इस फिल्म से रिलेटेड कई सारी चीजें या फिर कहूँ फर्स्ट लुक लीक कर कर बैठ चुके हैं। और फिर इससे हटकर अब डिज्नी के हायर की चेंज होने की बात की जाए तो आपको पता ही होगा कि Dwayne Johnson और उनकी प्रोडक्शन कंपनी सेवन बक्स ने फर्स्ट लुक की डील साइन की है, जिस डील में डिज्नी ने उन्हें पूरा क्रिएटिव कंट्रोल, मल्टीपल आइडियाज को एक्सप्लोर करने का दे दिया है। यानी वो अब डिज्नी के यूनिवर्स में जो कुछ भी फिल्में, सीरीज जिनमें स्टार वॉर्स से लेकर के वर्ल्ड डिज्नी और यहाँ तक कि मार्वल स्टूडियो भी आता है, तो उन सब पर वो, वो कहते हैं ना कि पहली नजर रखकर केविन फाइगी के साथ में भी आइडिया डिस्कस कर सकते हैं कि वो एक आइडिया पर काम कर रहे हैं और इसमें उन्हें केविन फाइगी की हामी चाहिए, और ऐसा ही काम वो डिज्नी के बाकी दूसरे स्टूडियोज के पिक्चर्स में भी अपनी इन्वॉल्वमेंट डाल करके कर सकते हैं। ऐसे में अब उनकी पकड़ और कैरेक्टर आपको जल्द ही डिज्नी से लेकर मार्वल तक में भी नजर आएगा, इस बात की श्योरिटी इसी डील से कंफर्म हो जाती है। यानी जो काम वो डीसी के यूनिवर्स में रह करके नहीं कर पाए, वो अब अपनी टीम के साथ पूरे डिज्नी के वर्ल्ड में करेंगे।
जो कि मुझे लगता है कि उनके लिए ठीक भी है, क्योंकि जो सिचुएशन उन्होंने डीसी के यूनिवर्स में वार्नर ब्रदर्स के साथ मिलकर के क्रिएट करने की कोशिश की थी, उस पर जेम्स गन और उनकी टीम ने पूरी तरीके से पानी फेर दिया। क्योंकि देखा जाए तो यहाँ पर राइटिंग के डिपार्टमेंट में जेम्स गन की टीम और उनका हाथ बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग था कि वो डीसी के यूनिवर्स को आगे एक्चुअल में किस तरीके से बढ़ाना चाहते हैं, जबकि Dwayne Johnson पुराने ही घिसे पिटी चीजों पर फैंस को नॉस्टैल्जिया फील करवाकर इस यूनिवर्स को आगे ले जाना चाहते थे, जो मेरी नजर में एक स्टूपिड डिसीजन था, लेकिन फिर भी हेनरी कैविल के लिए बुरा तो लगता ही है और गुस्सा उनकी पीआर टीम पर आता है, जिन्होंने हेनरी कैविल को बहुत ही बुरे से बुरे डिसीजन दिलवाए हैं। लेकिन अगर आप अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाओ तो आप कमेंट में मुझे ये लिखकर बताओ कि आप Dwayne Johnson को MCU के यूनिवर्स में किस मार्वल के कैरेक्टर का रोल प्ले करते हुए देखना चाहते हो, जिसमें मैं तो उन्हें अभी से ही एपोक्लिप्स की शक्ल में देख रहा हूँ। बाकी आपकी राय जैसे कि मैंने कहा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जिससे हटकर अब Blue Beetle की बात की जाए तो आपको पता ही होगा कि जेम्स गन की कंफर्मेशन Blue Beetle की फिल्म और उसकी कास्ट को लेकर के इसी बात की थी कि ये पूरा Blue Beetle का यूनिवर्स उनके डीसीयू के विजन में बिल्कुल परफेक्ट फिट बैठ रहा है। और फिर क्या था, फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाई नहीं की, जिसके चलते अब ऑफिशियल अपडेट इस स्टोरी को एनिमेशन फॉर्म में आगे कंटिन्यू करने का है। जी हाँ, जो कि एक सीरीज रहेगी जिसकी थोड़ी डिटेल को पढ़ने के बाद मैं ये बात पूरी तरीके से समझ गया कि ये कहानी Blue Beetle के यूनिवर्स की असल मायने में उसी फिल्म की है जो फिल्म आप देख करके बैठे हो, लेकिन उस कहानी में जेम्स गन ने अपना टच देकर स्टोरी को एक हिसाब से बहुत ही ज्यादा अपग्रेड कर दिया है, जो कि एनिमेटेड फॉर्म में बने तो ज्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि उसी के चलते जो कुछ भी चीजें लाइव एक्शन में हुई है उसका प्रॉपर जस्टिस हो सके और तब जाकर ये फिल्म एक सीरीज की प्रॉपर कहानी के साथ आप कह सकते हो कि जेम्स गन के विजन और डीसी के यूनिवर्स के साथ कनेक्ट हो जाएगी। जिसमें एक और बुरी बात यह है कि पुरानी फिल्म के डायरेक्टर फिलहाल तो इस प्रोजेक्ट के साथ डेडलाइन वालों की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अभी नहीं जुड़ रहे। और अच्छी बात करूं तो पुरानी फिल्म की सारी ही कास्ट इस फिल्म में अपने कैरेक्टर का योगदान देगी, यानी कि रिटर्न करेगी एज एन वॉइस आर्टिस्ट। और फिर उसके बाद बात करें वेयरवुल्फ के आ रहे फ्रैंक ग्रिलो के प्रोजेक्ट की। जी हाँ, ये फिल्म दिसंबर के मंथ में रिलीज होगी, जिसकी कहानी सुनकर के मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ इस प्रोजेक्ट के लिए, क्योंकि इस फिल्म में हमें पर्ज जैसी फिल्म की सिचुएशन दिखाई जाएगी, जहां पर आप इस फिल्म के फर्स्ट लुक को स्क्रीन पर देख ही रहे होंगे कि असल मायने में फिल्म में वेयरवुल्फ कैसे दिखेंगे। तो वहीं अब अगर इसकी कहानी की बात की जाए तो कहानी एक ऐसे सुपर मून के इवेंट की है जिसने कई सारे ह्यूमंस को उनके जीन से ट्रिगर किया था, जिसके चलते वो सभी ऑब्वियसली फिल्म के टाइटल के अकॉर्डिंग वेयरवुल्फ बन गए थे। और फिर क्या था, उस केओस में मिलियंस नहीं बल्कि बिलियंस लोग मारे गए थे, जिसके कुछ साल बाद अब वो सुपर मून फिर से रिटर्न आएगा, यानी केओस की वो कहानी जो बचे हुए ह्यूमंस है उनकी सिचुएशन पर रखकर दिखाई जाएगी, क्योंकि ये फुल मून उन्हें वेयरवुल्फ पूरे एक रात के लिए बनाएगा। इसलिए मैंने इस फिल्म को पर्ज के साथ कंपेयर किया था। ऊपर से फ्रैंक ग्रिलो इस फिल्म के लीड एक्टर है, तो फिर ऐसे में आप समझ सकते हो कि इस फिल्म की सिचुएशन क्या है। बाकी देखते हैं कि दिसंबर के मंथ में जब ये फिल्म इस साल रिलीज होगी या फिर उससे पहले इस फिल्म के टीजर या फिर ट्रेलर रिलीज हो जाए तो हमें इसके प्रोडक्शन के साथ साथ कंटेंट का बहुत ही अच्छी तरीके से आइडिया हो जाएगा कि उस पर मेकर्स की तरफ से कितने ज्यादा पैसे और डेडिकेशन खर्च की गई है। और फिर इसके बाद बात करें power rangers के यूनिवर्स की, तो आपको पता ही होगा कि नेटफ्लिक्स वालों ने आज से कुछ साल पहले हॉसबर्ग वालों के साथ में डील कर कर इस फिल्म की मूवीज के साथ साथ सीरीज की ऑफिशियल अनाउंसमेंट की थी, जिस कहानी में नए टाइमलाइन के power rangers पुराने ओजी power rangers से टाइम ट्रेवलिंग करके मिलते और फिर ऐसे में उसकी कहानी आगे कंटिन्यू बढ़ती, जिसके लिए राइटर डायरेक्टर सभी को अटैच किया गया था। लेकिन अब फाइनली ये अपडेट निकल कर आ गई है कि नेटफ्लिक्स इस प्रोजेक्ट में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है। It means कि हॉस्ब्रो दूसरे पार्टनर्स के साथ इस यूनिवर्स को आगे कंटिन्यू करने की डिमांड रख चुका है, जिसकी ज्यादा डिटेल अभी के लिए तो रिवील नहीं की गई। यानी कि power rangers फैंस के लिए ये बहुत ही अच्छी खबर है और घर बैठे हुए लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं। जिसमें देखा जाए तो अगर ये फिल्म नेटफ्लिक्स पर रिलीज होती या फिर इसकी सीरीज भी, तो वो कहते हैं ना कि वाव वाले मोमेंट निकल कर नहीं आते, जिस पर अब हॉस्ब्रो दूसरे के साथ में पार्टनरशिप कर कर उस सपने को सीधे थिएटर में लेकर आ सकता है, यानी बिल्कुल ही फ्रेश टेक के साथ, जिस पर पहले भी उनका टेक बहुत ही बुरी तरीके से फ्लॉप हुआ था। क्योंकि देखा जाए तो उनका टीम अप ही लॉयन गेट स्टूडियो के साथ था, जो कि अपने कंटेंट में बजट को तो ध्यान में रखते ही है, ऊपर से प्रोडक्शन क्वालिटी उस लेवल की नहीं जा पाती जैसा एक्चुअल में फैंस को चाहिए। और जिस समय यानी कि साल 2017 के आसपास जो वो फिल्म बनी थी, उसे सिर्फ और सिर्फ सुपर हीरोज की हाइप को ही ध्यान में रख करके जल्दी प्रोडक्शन में डाल दिया गया था, जो कि एक मेरी नजर में बहुत ही बुरा डिसीजन था। और अब ऐसे में जबकि इतने साल बीत गए हैं तो फिर उस पर फ्रेश टेक अच्छे राइटर्स और टीम के साथ लेना बनता है, जिन पर सुनने में ये भी आया था कि नेटफ्लिक्स अपनी ज्यादा चला रहा था। और अगर नेटफ्लिक्स ऐसा कुछ करने की कोशिश करता है तो आपको पता ही है कि सिचुएशन उनके अकॉर्डिंग कहाँ कहाँ निकल जाती है, जिसे देखने के लिए मैं क्या कई लोग इंटरेस्टेड नहीं होंगे। जिसके बाद बात करें Top Gun 3 फिल्म की, तो ये बात तो आपको पता ही होगी कि फिल्म के सेकेंड पार्ट की शानदार कमाई के बाद स्टूडियो डायरेक्ट ही इस फिल्म के प्रोड्यूसर्स के साथ सीक्वल को डिस्कस करने के लिए निकल पड़ा था, जिस पर अब भी उनका ये डिस्कशन चल रहा है, जहां पर अब फिल्म के प्रोड्यूसर जेरी ब्रकहेमर ने यही कहा है कि वह राइटर एरिन के साथ मिलकर के इसके आइडिया को कैसे क्रैक करना है उस पर डिस्कशन कर रहे हैं। क्योंकि जब भी वो इसे लेकर के टॉम क्रूज के पास जाते हैं तो वहां पर वो कहते हैं ना कि आइडिया स्क्रिप्ट के अकॉर्डिंग प्रॉपर तरीके से बैठ नहीं पाता, इसलिए अब तक इस फिल्म की प्रॉपर स्क्रिप्टिंग नहीं की गई है, बस अनाउंसमेंट है ताकि वो कहते हैं ना कि फैंस को आश्वासन मिला रहे। जिस पर देखना इंटरेस्टिंग ये भी रहेगा कि पुराने डायरेक्टर जोसेफ इंटरेस्टेड भी है या नहीं इस फिल्म के तीसरे पार्ट को बनाने के लिए, जिनका एक्सपेरिमेंट मैवरिक में बहुत नहीं बल्कि काफी ज्यादा शानदार था, खास करके उन लोगों के लिए जिन्होंने इस फिल्म को 4D में देखा था। और अब शायद जोसेफ वैसे ही सेम एक्सपीरियंस को फॉर्मूला वन की ब्रैड पिट की आ रही फिल्म में दिखाना चाहते हैं, जिसका बजट 300 मिलियन का है भाई साहब, जिस पर शायद से प्रोड्यूसर जिसमें जेरी ब्रकहेमर के साथ साथ खुद जोसेफ का भी नाम है, उन्हीं के विजन्स को देख करके डेफिनेटली हामी भरी होगी, वरना कोई पागल ही होगा कि इस तरीके की फिल्म पे इतने ज्यादा पैसे खर्च कर दे। जिससे लेकिन एक बात तो कहीं ना कहीं कंफर्म हो जाती है दिमाग में कि जेरी ब्रकहेमर फिल्म के प्रोड्यूसर का साथ डायरेक्टर जोसेफ के साथ काफी ज्यादा अच्छा बैठ रहा है, जो शायद से आगे भी उनके लिए कहीं ना कहीं Top Gun 3 फिल्म को डायरेक्ट कर दे। लेकिन फिलहाल तो आइडिया क्रैक नहीं हुआ है, बस फिल्म की ही अनाउंसमेंट है, इसी बात से खुश हो लो। बाकी अब कुछ क्विक अपडेट की बात करें तो हिट मंकी के सीजन 2 को ऑफिशियली नेक्स्ट मंथ 15 जुलाई से हुलू पर रिलीज किया जाएगा। बाकी आप देख लेना कि आपको ये शो कहां से देखने मिल जाएगा, क्योंकि डिज्नी प्लस पर इसका पहला सीजन अवेलेबल है। इसके अलावा अंटिल डाउन गेम के एडेप्टेशन पर एक मूवी बन रही है, जिसकी स्टार कास्ट आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी, जिनमें से मैं किसे भी नहीं पहचानता और ना ही मुझे ये गेम उतना ज्यादा पसंद है। लेकिन खैर इसकी फैन फॉलोइंग है, जो इस तरीके के गेम को पसंद करते हैं। लेकिन हाँ, जिस तरीके की इस गेम की कहानी थी उस पर फिल्म तो बननी ही चाहिए। जिससे हटकर स्टीवन स्पीलबर्ग के ब्लॉकबस्टर आ रहे एलियन प्रोजेक्ट की बात की जाए तो ये यूएफओ फिल्म में एमिली ब्लंट को कास्ट करने की बात की जा रही है, जो फिल्म ऑफिशियली 15 मई साल 2026 में रिलीज होगी। बाकी Deadpool and wolverine film के बॉक्स ऑफिस नंबर जो कि ओपनिंग के है वो फिलहाल तो एस्टिमेट किए जा रहे हैं 200 से 240 मिलियन के, जो कि आर रेटेड की इस कैटेगरी में मुझे लगता है कि सीधे फर्स्ट पोजीशन पर आ रही है ऐसे नंबर के हिसाब से, जिसका पहले रिकॉर्ड डेडपुल 1 के पास है, जिसने ऑफिशियली 132 मिलियन के आंकड़े की कमाई की थी। बाकी let's see कि Deadpool and wolverine film इन सारे रिकॉर्ड्स को वो कहते हैं ना कि अपनी कैटेगरी की लिस्ट में किस तरीके से तोड़ती है। और फिर बात करें रिबेका फर्गसन की तो उन्हें पीकी ब्लाइंडर फिल्म में रूमर के तौर पर शायद से कास्ट किया जा सकता है, जिसके अलावा वो इद्रिस एल्बा के साथ जल्दी एक देशभक्ति वाली फिल्म में नजर आने वाली है, जिसे डायरेक्ट करने की जिम्मेदारी कैथरीन बिगलो की है, जिन्होंने इसके पहले दी हार्ट लॉकर और जीरो डार्क थर्टीन जैसी फिल्म बनाई है। जिसकी अगर कहानी की बात की जाए तो ये कहानी रियल टाइम व्हाइट हाउस की सिचुएशन पर होगी, जहां पर आ रहे बैलिस्टिक मिसाइल पर उनका टेक क्या होगा यही दिखाया जाएगा, यानी कि एक और थ्रिलर एक्शन जॉनर की फिल्म। और फिर इससे हटकर एनिमे डिलीशियस एंड डंजन की बात की जाए तो इसका सीजन 2 कंफर्म हो गया है, हालांकि सीजन 1 मैंने नहीं देखा, जिस बारे में आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। और इसके अलावा मोआना के लाइव एक्शन प्रोजेक्ट पर आप कह सकते हो कि एक्टर्स की कंफर्मेशन दे दी गई है कि कौन से एक्टर इस फिल्म में किस कैरेक्टर का रोल प्ले करेंगे, जो फिल्म ऑफिशियली 10 जुलाई साल 2026 में रिलीज होने वाली है। और मोआना 2 फिल्म इसी साल 27 नवंबर को। जिसके बाद बात करें ह्यूग जैकमैन की upcoming film three bags full a ship detective movie की। जी हाँ, ये इस फिल्म का टाइटल है, जिसकी अगर कहानी की बात की जाए तो ये कहानी शेफर्ड नाम के बंदे की है, जो रोज रात को अपनी शिप्स को मर्डर मिस्ट्री की कहानियां सुनाता है। और फिर एक रात जब वो उन लोगों को मरा हुआ मिलता है तो वो लोग डिटेक्टिव मोड में चले जाते हैं ये जानने के लिए कि शेफर्ड को किसने मारा। जो स्टोरी सुनने में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और थोड़ी वियर्ड सी है, जो फिल्म ऑफिशियली साल 2026 20 फेब को रिलीज होगी, जिसकी बाकी की कास्ट भी आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। खैर तो ये थी सारी की सारी अपडेट हॉलीवुड की कुछ मूवीज और सीरीज की, जिन सब पर आप अपनी राय मुझे कमेंट में लिखकर बताइएगा। यानी अब फिर क्या वक्त हो चला है इस वीडियो को यहीं पर दी एंड करने का। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk channel, like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.
You're still here. It's over. Go home.